भारती टीम और भारत की लोग ICC ट्रॉफी का इंतिजार एक दशक से भी ज्यादा समय से कर रहे हैं। बताते ही कि मैं ब्लू ने आखरी ICC ट्रॉफी 2013 में चैंपियन ट्रॉफी के रूप में अपने नाम की थी। मही करीब साथ मैंने पहले टीम इंडिया ICC ट्रॉफी जीतते हुए रहे गई थी लेकिन इस बार टीम इंडिया ट्रॉफी के बहुत करीब पहुंचुकी है और भारती टीम को एक पर फिर से ट्रॉफी जीतने का मौका मिला है। आज टीम इंडिया T20 विश्व काप 2024 में फाइनल मुकाबला दक्षिन अफ्रिका के खिलाब खेलेगी। भारत और दक्षिन अफ्रिका के बीच होने वाली खितावी मुकाबले के शुरुबात भारती समय के अनुसार रात में आठ बजे होगी। इस मैच से पहले इंग्लेंग के पूर्व स्पीनर मोंटी पनेसर ने बड़ी भविश्यमानी की। उन्होंने कहा कि टीम इंडिया वर्ल्ड कप का खिताब जीतेगी और फाइनल में कोहली शतक लगाए है। न्यूज एजन्सी ए एन आई से बात करते वे पूर्व इंग्लेंस स्पीनर ने कहा भारती टीटवांटी वर्ल्ड कप 2024 का फाइनल जीतेगा और विराट कोहली शतक लाएंगे। बता दे कि विराट कोहली टीटवांटी वर्ल्ड कप 2024 में आप तक सबसे खराब फॉर्म से गुजरते हुए दिख रहे हैं विश्व कप से पहले खेले आई पील 2024 में कोहली का बल्ला जम कर बोला था। टूर्णामेंट में वो सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज थे उन्होंने टूर्णामेंट में 100.75 की और 154.79 के शांदार स्ट्राइक रेट से 441 रन बनाएं थे। हाला कि कोहली IPL वाली फॉर्म विश्व कप में बरकरार नहीं रख पाई टूर्णामेंट का पहला मुकाबला आईरलेंट की खिलाफ किला था जिसमें वो सिर्फ एक रन बना सके थे। इसके बाद से ही कोहली ले हासिल नहीं कर सके। हाला कि फाइनल मुकाबले में फैंस विराज कोहली से अच्छे पारी के उम्मेद कर रहे हैं। गौर्दलब है कि अब तक रोहित शर्मा ने विराज कोहली को काफी कवर अब किया है। अब देखते हैं कि आज रात किसके हक में होता है या मैच और किसके सर पर सज़ता है ताज।